देखो, आज का जो वीडियो है काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो है। काफ़ी लोग मुझे comment करके पूछते हैं कि कुछ ऐसा सिस्टम बताए जिससे कि आप अपने जो किसी भी photo की background है वो फटाफट ईजिली remove कर सको। कई बार आपको ज़रूरत पड़ जाता है अपने पासपोर्ट साइज photo की या, या फिर आपने photo क्लिक किया हुआ है उसका background आपको अच्छा नहीं लग रहा है, उसे आप change करना चाहते हो, तो इस जगह पर आप ईजिली यहाँ पर change कर सकते हो अपने photo की background को। जैसे कि आपने यहाँ पर अपने कैमरा से किसी भी photo को क्लिक किया हुआ है, उस photo की background आपको पसंद नहीं आ रहा है या फिर कोई पासपोर्ट साइज की photo ही है आपको उसका background पसंद नहीं आ रहा है, तो उसे आप कैसे remove कर सकते हो, वो भी फटाफट करना है, ठीक है, फटाफट बिल्कुल पाँच सेकंड दस सेकंड के अंदर। जैसे कि मैंने यहाँ पर एक photo क्लिक करके रखा हुआ है और इस photo की background जो आप देख पा रहे हो इसे यहाँ पर मैं remove करने वाला हूँ एंड वो जो remove होगा वो बिल्कुल कुछ फाइव या दस सेकंड के अंदर ही यहाँ पर remove हो जाने वाला है और इसमें आपको कुछ भी मेहनत नहीं करना है, फटाफट आपको बाकी जैसे कंप्यूटर वगैरह में होता है ना जो लाइन लाइन आप करके यहाँ पर remove कर सकते हो, उस तरीके का आपको यहाँ पर झंझट नहीं होने वाला है। आप अपने photo को ईजिली जो background है उसे यहाँ पर remove कर सकते हो। देखो उसके लिए सबसे पहले आप यहाँ पर अगर आपने mobile se photo वगैरह क्लिक किया हुआ है ना, तो आप यहाँ पर सबसे पहले एडजस्ट कर लेना आपकी सेचुरेशन, ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट वगैरह, जो कि आपकी photo को अच्छा लुक यहाँ पर दे सकता है। जो आपके मतलब आपके photo की जो गैलरी होता है, गैलरी में ही आपकी सारी यहाँ पर एडिटिंग की चीज़ दिया होता है, जिससे कि आप अपने photo को अच्छे तरीके से इन्हेंस कर सकते हो, अपने photo की क्वालिटी को भी बेटर कर सकते हो। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर सब कुछ डन कर लेना है। Then उसके बाद आपको अब आता है नेक्स्ट स्टेप कि आपकी जो photo है उसकी background को आपको remove करना है। तो देखो उसके लिए सिंपली आपको करना है बस अपने mobile के क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना। क्रोम ब्राउजर में बताने वाला हूँ फटाफट फाइव से टेन सेकंड के अंदर ही आपका जो photo की background है वो remove हो जाने वाला है। देखो आप यहाँ पर इस तरीके से अपने गूगल को ओपन कर लेना है एंड यहाँ पर आपको जो सर्च बार मिलता है ना, इस सर्च बार में आपको यहाँ पर जो मैं बताने वाला हूँ उसे आप नोट डाउन करके कहीं रख लेना, जिससे कि या फिर अपने mobile में रख लो। यहाँ पर remove डॉट बी जी, ठीक है, remove डॉट बी जी आपको यहाँ पर सिंपली लिखना होगा एंड इसे लिखने के बाद आप सिंपली सर्च कर दो। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो remove इमेज background जो कि यहाँ पर आ चुका है एंड यहाँ पर फटाफट आपकी जो photo की background है वो remove हो जाने वाला है। जैसे कि अपलोड इमेज में क्लिक कर रहा हूँ एंड यहाँ पर जो भी photo की background को आपको remove करना है उस वाले photo को आपको सिंपली यहाँ पर सेलेक्ट करना होता है। जैसे कि मैंने ये वाला photo को background जो remove करना है उसे मैं यहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ एंड यहाँ पर जो डन का ऑप्शन मिलता है बस इसमें आपको क्लिक कर देना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्लिक करते हैं एंड यहाँ पर आप देख सकते हो अपलोड होना यहाँ पर स्टार्ट हो गया है। यहाँ पर जैसे कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपकी जो photo है पहले अपलोड होगा, प्रोसेसिंग होगा, फिर इस साइड में आपकी प्रॉपर तरीके से आपकी जो background है वो remove हो जाने वाला है बिल्कुल फटाफट से, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ समय आपका लग सकता है, आपकी photo की क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी photo की लेंथ कितनी है, जो कि एम बी साइज वगैरह होता है ना, वो एम बी के हिसाब से अगर कम है तो फटाफट हो जाता है। देख पा रहे हो यहाँ पर डन हो चुका है। अब यहाँ पर आप क्लियर देख सकते हो जो background है बिल्कुल अच्छी तरीके से यहाँ पर remove हो चुका है, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पर आपको एडिट का ऑप्शन भी यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। एडिट में आप जैसे यहाँ पर क्लिक करते हो उसके बाद आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पर आ जाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो अगर आपकी photo की background को आपको ब्लर करना होगा, ठीक है, तो आप यहाँ पर इस तरीके से ब्लर कर सकते हो, जो कि यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप दिया गया है।
और साथ ही साथ अगर आपकी background में आपको पसंद नहीं आ रहा है आपकी background, तो आप यहाँ पर उसे चेंज भी कर सकते हो। यहाँ पर बहुत सारे background सिस्टम भी यहाँ पर दिया रहता है, जो भी photo यहाँ पर आप सेट कर सकते हो। और कई बार होता है ना कि आपको कहीं पर कोई फॉर्म वगैरह में फिल करते हुए आपको passport साइज photo चाहिए, तो उसके लिए आपको वाइट background, रेड या ब्लू, आप किसी तरीके की भी अगर background यहाँ पर चाहते हो तो यहाँ पर आप कलर के हिसाब से भी सेट कर सकते हो। अगर यहाँ से जो अगर आपको कलर पसंद नहीं आ रहा है तो आप अपने हिसाब से भी यहाँ पर कलर को एडजस्ट कर सकते हैं। देख पा रहे हो काफ़ी सारे यहाँ पर कलर आपको मिल जाने वाला है। जो भी कलर आप यहाँ पर सेलेक्ट करोगे वो कलर आपके background में ऑटोमेटिक अप्लाई हो जाने वाला है। देख पा रहे हो कुछ इस तरीके से हमारा जो photo की जो कलर है वो अप्लाई हो चुका है background में। एंड यहाँ पर जो सेव का ऑप्शन मिलता है, सेव में आपको क्लिक करना, बस उसके बाद यहाँ पर आपको डाउनलोड इमेज कर देना है। उसके बाद आपकी जो इमेज है वो गैलरी में सेव हो जाएगा एंड उस इमेज को आप कहीं भी कैसे भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो इस तरीके से आप बस 5 से 10 सेकंड के अंदर ही अपने किसी भी photo की background को remove कर सकते हो। बाकी वीडियो कैसा लगा comment करके जरूर बताना, चैनल को Subscribe करके जरूर जाना, क्योंकि इस तरह की इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मिलती रहती है।